हेलो गाइज, वी आर्बेक अगेन विडा न्यू वीडियो कैसे हैं आपको कमेंट करके बताएं कैसे हैं आज हम कीस वीडिया पर रेक्षिए आज हम देखने वाले रिंकु को फ्लावर समझे हो क्या बहुत जादा रिक्षिए और मैंने सुने रिंकु ने मतलब के अबाही मता दिया आई प्लावर देखते हैं और बबाजी ने क्या बोला है रिंकु के बारे में सल्मान शाटु खान का मैं ट्विट देखा था रिंकु मेरी जान ऐसा कुछ था मेरी बेबी हां मेरी बेबी है इसलिए भाई आपने घ्लावर समझा था भाई पाया देखा रिंकु नाम थे अपने ख्लावर संझा था भाई फायर लिक्वेस्ट करेंगे कि हमारी तीम के दूसरे लोग आज की वीडियो में अपनी आवास देए कोई बात में बहुत है यह लो तु पानी भी पानी पीने से यह गम नहीं जाएगा भई आवास निकाल भी सुटू कर और कीवी के बारे में ज़रूर बताना अरे रोनक भाई कीवी छोड़ो यार और पहले रिंकु सिंग की बात करने दो मतलब माइंड इकोल्स टू ब्लो हो गया है अगर आप लोगों ने अभी तक यह मैश नहीं देखा तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ पहले शुरू होने से कि आज से ये जो अकाउंट है ना यह रिंकु सिंग फैन अकाउंट के नाम सेynthी के ळाना जाएगा दूनमेंट शुरू होने से पहले हैं अम लोगों ने आपको बता दिए थे थे कि य टूर्नमेंट रिंकु सिंग का breakthrough tournament होगा लेकिन अब भी जो हो गया ना भाई उसने भेजा उड़ा दिया है मतब ये भाई क्या क्रिकेटर है हम तो माही भाई के last ball के छक्या से खुश हो जाते थे इसने तो लगातार पांच मार दिये अगर आपने match नहीं देखा ना पूँ तो मेरी आप से personal हमदर्दी रहेगी रिंकु सिंग जबरदस्त है और उनसे पार पाना मुश्किली नहीं नामुम्किन है अगर कोई doubt है तो जा कर match की highlights देख लो लेकिन एक और चीज़ ज़रूर देखता है description में कीवी आपका link है उस पे click करके download करो इस T20 League के match के बाद free quiz खेल के 1000 रुपए जीतो 11 तारीक को पहले quiz हम खेलने वाले उससे पहले app डाउनलोड कर लो तुरंट से पहले और ready हो जाओ याद रखना match खतं तो कीवी चालो फिलाल हम जो है match पर वापस आते हैं और आपको शुरू से बताते हैं match शुरू होने से पहले ही ना गुजरात फैंस के पास एक बुरी खबर आ गई थी खबर थी कि कप्तान हर्दिक पांड़ा इस match से बाहर है और उनकी जगा कपानी करेंगे राशिद खान राशिद भाई वेकदम क्रांटी वीर बन कर आये बता हो पावर बले के बाद इसकोर था 54 नंके नुकसान पर एक विकेट बतलब ना तो गुजरात से एकदम छप पर पाड़ के रन बन रहे थे और ना ही कोलकाता वालों ने जादा विकेट लिये थे लेकिन साही सुदर्शन और शुमन गील के बीच बढ़ती साज़ेदारी कोलकाता के लिए खतरनाक साबित हो सकती थी इसको तोड़ा सुनील नारायन ने अभिनों वनोहर ने आकर रिंगती बढ़ाने की कोशिश करी लेकिन सुएश शर्मा का शिकार बन गए एक ऐसे टाइम पर जो गुजरात मुश्किल में थी और उनके एक रेगुलर कप्तान हार्दिक पांडिया उनके साथ नहीं थे तब स्टेप अप किया साई सुदर्शन ने जिन्होंने 38 गेनों में तिरपन बनाए और बैक टू बैक हाफ सेंस्री लगाई लेकिन इस दाल का तड़का थे विजय शंकर शंकर भाई ने ट्रोल्स को ट्रोल करने का काम किया अठारवी ओवर के बाद विजय शंकर 13 गेनों में 22 रन बना कर खेल रहे थे अगली 11 गेनों में उन्होंने 41 रन ठोक दिये पिछले मैच में गेनबाजो को पेल रहे लोर्ड शार्दूल ठाकूर अब की बार खुद पेले गए आगरी ओर फेक रहे शार्दूल को विजय शंकर ने लगा तार तीन चक्के लगाए और देखते ही देखते गुजरात जो की 1780 मैक्सिमम बनाते दिख रही थी 20 ओवर के बाद 204 तक पहुँच गई टार्गेट अच्छा पाड़ा था उपर से कोलकाता की शुरुद भी अच्छी नहीं रहे पिछले मैच में हाफ सिंचरी लगाने वाले रह्मान उल्ला गुर्वाज अब की बार सिर्फ 15 रन बना पाए मंदीब सिंग की जगा टीब में खिलाए जाने वाले नारायन जगदीशन को शायद किसी ने बताया नहीं कि वो मंदीब की जगा खेले हैं लेकिन उन्हें मंदीब के जैसा नहीं खेलना है वो भी आठगेदों में चरण बना पराप्ट हो गए ऐसे में कोलकाता ने खेला मास्टर स्टोक उन्होंने सुया शर्मा को सब्स्टिटूट करके वेंकटेश एयर को इंपक्त पेर बनाया कोलकाता वाले इस इंपक्त प्लेयर रूल का सबसे वड़िया इस्तमाल कर रहे हैं पिछले मैच में शुय शर्मा की इंपक्त पर बनकर तीन मिट ले गए थे और आज के मैच में वेंकटेश एयर ने क्या चलवा भी खेरा है 26 गेंदों में हाफ सिंचरी जिस भी गेंद पर वेंकटेश बल्ला लगा रहे थे मिडल कर रहे थे यानि ऐसा समझ लीजे जो छूलिया वो सोना नितीश राना के साथ मिलकर वेंकटेश एयर ने संचरी पार्टनर्शिप कर डाली कोलकाता के लिए सब कुछ बढ़िया जा रहा था वेंकटेश और नितीश राना का विकेट गिरने के बावजूद ऐसा लग रहा था कि एक दो और पहले ही कोलकाता वाले मैच खतम करके साबरवती रिवर्फंड घूमने चले जाएंगे लेकिन फिर आया इस मैच में पहले टर्णिम पॉइंट राशिद खान ये साल पठान का चली रहा है पिक्चर सूपरिट हो गई और ये खिलाली तो हमेशा से ब्लॉकबस्टर रही है यार राशिद ने खुद को आंद्रे रसल के लिए रोक कर रखा था दोनों का आमना सामना हुआ सत्रों में जब कोलकाता को जीत के लिए चौबिस गेंद में पचास रन की ज़रुवत थी अगली तीन में देशुए आंद्रे रसल विकेट की बीछे पकड़े गए अगली गेंद पर सुनिल नरायन डीप मिड़ विकेट पर कैंच दे बैठे और फिर लॉड शार्दलो ठाकूर को लबी डेवी करके T20 में अपनी चौथिक है ट्रिक पूरी करी राशिद खान में उसके बाद रही सही कासर मोहमद शामी ने निकाल दी थी आखरी ओर में जीतने के लिए 29 रण चाहिए थे शारुक खान ने खुद TV बंद कर दी होगी लेकिन रिंकु सिंग जब क्रीस बर डटे हो तो आइंदा हिंदुस्तान में TV कभी बंद नहीं होगी रिंकु भाई ने लगातार पांच शक्के मार पर पॉर्गातार रिंकु ने इस मदबर पर हम और भी जादा वीडियो बनाएंगे फिलहाल मैं निकलता हूँ यहां से जारहा हूँ वापस से रिंकु सिंग के आईलाइट देखने आप भी डिस्क्रिशन देखना रिंकु ब फ्रीप्षिन में लिंक दिया कहा हूँ यहां चैनल सब्सक्रिक चैनल सब्सक्रिशन चैनल सब्सक्मार से भीर पेस पांच बोलों पे मै कि जाया थे जए जिने चुर्수 है हम ऐखना इस अअ मता मैं उस्टैमार फिर Васज में इस प्र कहा फिर मैं असटेमें यहां बनाथो किस तुरहां से कवर किया यार पांट जगे मार के लाई मताँ किछे बॉल कम लग रही तुसमें पांच बॉल में उसने बोला यार बहुत है यार इक बचेगी भी गी और यह अलग से था तो अटो बचा हुझ में आब की अग्वाई के ने तो आप भी कमेंट करें वादाना कैसी लेगी वीडियो कैसा लाया डेक्शन तो चलते हैं नेक्स वीडियो की तरह मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तो अपने ख्यार लिए पीसाओ